आज की क्लास होने वाली है अंग्रेजी के कुछ ऐसे कंफ्यूजिंग शब्दों के ऊपर जो ये बताता है कि कोई चीज़ कहाँ है। अब मान कर चलिए आप अंग्रेजी बोलना चाहते हैं और आपको किसी चीज़ की जगह बतानी हो, स्थान बताना हो और आपको शब्द ना मिल पाए तो कैसे आप अंग्रेजी बोल पाएंगे? बस आपकी इसी तकलीफ को दूर करने के लिए आज की क्लास लेकर के आ गई हूँ। ऐसे शब्दों की क्लास है जो बताती है कोई चीज़ कहाँ पर है। और चलिए शुरू करते हैं आज की class. So welcome to Be Banker, स्वागत है आपका आज की क्लास में। मैं हूं Priti mam और आज की क्लास होने वाली है बहुत ही ज़बरदस्त और साथ ही आसान। जी हाँ, बहुत आसान है आज की क्लास। शुरू करते हैं। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं तो भाई चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको ज़रूर पता लग जाए। टेलीग्राम पर जुड़ जाइए सीधे सीधे ताकि रोज़ की क्लास आपको वहाँ पर मिल पाए और इतनी बड़ी कम्युनिटी जो है बी बैंकर उसका आप भी एक हिस्सा बन जाए। हमें भी खुशी होगी और आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसके साथ ही बता दूं, चल रहा है biggest festival offer, Navratra special है भाई, तो ऑफर क्यों ना हो। तो ऑफर किस चीज पर है? ऑफर है प्रीमियम Spoken English कोर्स पर, जो कि अपने आप में एक नायाब कोर्स है। आप यकीन मानिए, इसको, इस कोर्स को करके देखिए, बहुत लोगों को बेनिफिट हुआ है और आपके लिए तो मौका सुनहरा है क्योंकि चौबीस निन्यानवे का कोर्स आपको अवेलेबल हो रहा है सिर्फ और सिर्फ ट्रिपल नाइन यानी कि नौ सौ निन्यानवे में। करना क्या है भाई? करना है इस नंबर पर टेलीग्राम, जो नंबर स्क्रीन पर है इस नंबर पर करें टेलीग्राम और आप इस कोर्स के लिए अपनी बुकिंग कर सकते हैं। बता दूं ग्यारह से पंद्रह अक्टूबर इसकी वैलिडिटी है, ग्यारह से पंद्रह तक ही ये कोर्स का ऑफर जो है चल रहा है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहला शब्द है बाय, बी वाई बाय, जिसका अर्थ होता है द्वारा या से, द्वारा या से। जैसे मैं कार से जा रहा हूं, I am going by car. मैं कार से जा रहा हूं, I am going by car. Beyond, beyond यानी कि परे, कोई चीज मतलब एक होता है लिमिट से बाहर, मतलब परे, परे से ऊपर या से बाहर कहेंगे बियॉन्ड। यह उसकी क्षमता से बाहर है, this is beyond his capacity. यह उसकी क्षमता से बाहर है, this is beyond his capacity. अगला है ड्यूरिंग, जिसका अर्थ होता है दौरान। क्या अर्थ होता है? दौरान। इस्तेमाल देखेंगे, मैं गर्मियों के दौरान तैराकी का अभ्यास करता हूं। मैं गर्मियों के दौरान तैराकी का अभ्यास करता हूं। I practice swimming during summer. I practice swimming during summer.
आगे बढ़ते हैं, अगला है इनसाइड, जिसका अर्थ होता है अंदर। इनसाइड यानी कि अंदर, जैसे ये बॉक्स के अंदर है, this is inside the box, यह बॉक्स के अंदर है, this is inside the box. अगला है एक्सेप्ट, यानी कि के सिवाय या को छोड़कर। एक्सेप्ट मतलब बाकी सारी चीजें पर इसको छोड़कर, तो कहेंगे एक्सेप्ट दिस, है ना। देखिए कैसे इस्तेमाल करेंगे। उसके सिवाय सभी ने परीक्षा पास की, everyone passed the exam except him, everyone passed the exam except him. अगला है बट, जिसका अर्थ होता है लेकिन, मगर, किंतु, परंतु। जब भी लगाना हो तो अनुवाद करेंगे बट के साथ। उसने बहुत कोशिश की लेकिन असफल रही। She tried hard but failed, she tried hard but failed. अगला है फॉर, जिसका अर्थ होता है लिए या के लिए। फॉर यानी कि लिए या के लिए। हम दौरे के लिए जा रहे हैं, we are going for tour. हम दौरे के लिए जा रहे हैं, we are going for tour. अगला है फ्रॉम, जिसका अर्थ होता है से। फ्रॉम यानी कि से। इस्तेमाल देखिए, मैं क्लास से वापस आ गया, I came back from class. मैं क्लास से वापस आ गया, I came back from class. In, जिसका अर्थ होता है में, भीतर या अंदर। इन अर्थ होता है में, भीतर या अंदर। जैसे उसका जन्म अक्टूबर में हुआ था, he was born in October. उसका जन्म अक्टूबर में हुआ था, he was born in October. अगला है इनटू, जिसका अर्थ होता है के अंदर या में। ठीक है, इसका इस्तेमाल जो है ना कैसा होता है मैं आपको बताती हूँ। जैसे हम कार में चढ़ गए, यहाँ पर हम लोग इन का इस्तेमाल नहीं करके इन टू का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि आप कार में चढ़ गए, we got into the car, मतलब अब आप कार के अंदर हैं। समझ रहे हैं बात को? तो यहाँ पर इन टू का इस्तेमाल हो रहा है, राइट। चलिए, विथ, साथ या के साथ, ये इस्तेमाल हो रहा है। हम आपके साथ हैं, वी आर विथ यू, हम आपके साथ हैं, वी आर विथ यू. अगला है विदीन, जिसका अर्थ होता है अंदर या भीतर। क्या अर्थ होता है? अंदर या भीतर। मैं एक घंटे के भीतर आ रहा हूं, I am coming within an hour. मैं एक घंटे के भीतर आ रहा हूं, I am coming within an hour.
अबाउट, के बारे में या के संबंध में इस्तेमाल होगा शब्द अबाउट का। जैसे वह उसके बारे में बात कर रहा था, he was talking about him. वह उसके बारे में बात कर रहा था, he was talking about him. अगला है अबव, जिसका अर्थ होता है ऊपर। अबव यानी कि ऊपर, जैसे यह सूची में ऊपर है, this is above in the list. यह सूची में ऊपर है, this is above in the list. अगला है आफ्टर, जिसका अर्थ होता है बाद या के बाद। क्या अर्थ होता है? बाद या के बाद। जैसे क्लास के बाद आप जा सकते हैं, after the class you can go. After the class you can go, class के बाद आप जा सकते हैं। After the class you can go. Against, विरुद्ध या के खिलाफ, ऐसे इस्तेमाल होता है। अगेंस्ट, कोई किसी के विरुद्ध है यानी कि अगेंस्ट है। अगेंस्ट विरुद्ध या के खिलाफ। जैसे वह मेरे खिलाफ था, ही वॉज अगेंस्ट मी। वह मेरे खिलाफ था, ही वॉज अगेंस्ट मी। अगला है अलोंग, जिसका अर्थ होता है साथ में। क्या अर्थ होता है अलोंग? यानी कि साथ में। जैसे वह अपने माता-पिता के साथ आई थी, she came along with her parents. वह अपने माता-पिता के साथ आई थी, she came along with her parents. Between, अगला शब्द हमारे पास, जिसका अर्थ होता है के बीच या बीच में। बिटवीन, के बीच या बीच में। जैसे come between 4 P M to 5 P M, यानी कि शाम 4 से 5 के बीच आना। Come between 4 P M to 5 P M. अगला है अमंग, के बीच या बीच में। ये जो है इस्तेमाल होता है दो से अधिक। जैसे मैंने आपको बिटवीन बताया, ये बिटवीन जो शब्द है वो दो चीजों के बीच ही इस्तेमाल होगा। जैसे क्या बोला, 4 से 5 के बीच, तो 4 और 5 दो के बीच की बात हो गई है ना। लेकिन जब आपको दो से ज्यादा की बात करनी हो तो इस्तेमाल करेंगे अमंग का। जैसे वह भीड़ के बीच था, he was among the crowd. वह भीड़ के बीच था, he was among the crowd. अगला है एट, जिसका अर्थ होता है पर, में, से, इस्तेमाल होता है एट। जैसे क्लास रात आठ बजे से शुरू होती है। क्लास रात आठ बजे से शुरू है। The class starts at eight P M. Class रात आठ बजे से शुरू है। The class starts at eight P M. अगला है ऑन, जिसका अर्थ होता है में, पर या को। इन तीनों ही जगह पर आप ऑन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैं रविवार को फ्री नहीं हूं। I am not free on Sundays. मैं रविवार को फ्री नहीं हूं। I am not free on Sunday. अगला है ऑन टू, जिसका अर्थ होता है के ऊपर या ऊपर, के ऊपर या ऊपर। जैसे वह साइकिल के ऊपर कूद गया। He jumped onto the bicycle. वह साइकिल के ऊपर कूद गया। He jumped onto the bicycle. अगला है ऑफ, जिसका अर्थ होता है का। जैसे एमपी का सीएम कौन है? Who is the CM of MP? MP का सीएम कौन है? Who is the CM of MP? अगला शब्द है ओ डबल एफ, जिसको पढ़ते हैं ऑफ। बंद, दूर, से दूर, इस तरीके से इस्तेमाल होगा। बंद, दूर, से दूर। जैसे पंखा बंद करो, स्विच ऑफ द फैन. देखिए यहाँ पर ओ डबल एफ का इस्तेमाल हुआ है, बंद कर देने के संदर्भ में इसका इस्तेमाल किया जाता है। पंखा बंद करो, switch off the fan. Near, N E A R, near, पास, पास में या के पास, इस तरीके से इसको इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमारा घर मॉल के पास है। Our house is near the mall. हमारा घर मॉल के पास है। Our house is near the mall. अगला शब्द है ऑपोजिट, जिसका अर्थ होता है विपरीत या उल्टा या उल्टे, विपरीत, है ना। जैसा आप कह सकते हैं मेरा घर मॉल के विपरीत है। My home is opposite the mall. मेरा घर मॉल के विपरीत है। My home is opposite the mall. अगला शब्द है ओवर, जिसका अर्थ होता है ऊपर से, पर से या के ऊपर। ओवर ऐसे इस्तेमाल होता है। क्या आप दीवार पर से कूद सकते हैं? Can you jump over the wall?
क्या आप दीवार पर, जैसे कोई दीवार पर खड़ा है, पूछेंगे ना आप दीवार पर से कूद सकते हैं, can you jump over the wall, तो यहाँ पर ओवर शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा। आई बात समझ? तो चलिए, ये थी आज की क्लास। उम्मीद है आपको क्लास बढ़िया लगी, उम्मीद है क्लास आपको समझ आई। क्लास समझ आ गई है ना, तो कमेंट करके मुझे बताइए कि मैम क्लास समझ आ गई है। और जल्दी से क्लास को लाइक करिए, क्लास को शेयर करिए। चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं भाई, जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसी ही चीज़ों को रोज रोज सीखते चले जाएं और आप अंग्रेजी बेहतरीन तरीके से बोल पाएं। बेसिक प्लस Spoken English की फ्री कोर्स को अपने फ़ोन तक मंगाने के लिए करना होगा टेलीग्राम आपको इस नंबर पर लिख करके कि मुझे बेसिक प्लस Spoken English के कोर्स चाहिए और उसकी ई बुक भी चाहिए। मिनी Spoken English कोर्स और इसकी ई बुक के लिए भी आपको इस नंबर पर टेलीग्राम करना होगा। टेलीग्राम कैसे करेंगे, सर्च करेंगे टेलीग्राम ऐप पर जा करके बी बैंकर, हम लोग मिलेंगे आपको वहां पर बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से और वही आपको उसको ज्वाइन कर लेना है। ध्यान दीजिएगा, बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन लिखा हुआ होगा, वही ऑफिशियल है, उसी को आपको ज्वाइन करना है। इसके अलावा आप इस लिंक के जरिए आ सकते हैं तो आप ऑफिशियल पेज पर लैंड होंगे, ज्वाइन करके ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर के जरिए आएंगे तो भी ज्वाइन बटन क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। कई लोगों ने मेरे नाम के चैनल बना रखे हैं टेलीग्राम पर, तो डेफिनेटली मेरे नाम का मैं बता दूं आपको कोई चैनल नहीं है। प्रीति मैम से अगर आपको अंग्रेजी सीखनी है तो आपको बी बैंकर पर ही आना होगा और टेलीग्राम पर हम लोग मिलेंगे बी बैंकर एजुकेशन सोल्यूशन के नाम से, राइट। जिम्मेदार छात्र बनिए, सही चैनल के साथ जुड़िए। इन तीनों किताबों की अपडेट्स आपको वहां मिल जाएंगी। हमारी जो Spoken English प्रीमियम कोर्स है जिसपे ऑफर चल रही है, वो वाली कोर्स की बुकिंग के लिए हो, चाहे आपको बेसिक इंग्लिश ग्रामर का कोर्स हो इसकी बुकिंग हो, या बेसिक इंग्लिश रीडिंग का कोर्स हो इसकी बुकिंग हो, इन तीनों ही कोर्सेज की बुकिंग के लिए आपको टेलीग्राम पर मैसेज करना होगा कि भाई मुझे ग्रामर की कोर्स चाहिए, भाई मुझे रीडिंग की कोर्स चाहिए, भाई मुझे नवरात्रि ऑफर वाला कोर्स चाहिए, तो आपको सारी डिटेल्स जो है मिल जाएंगी। इन केस आपको फ्री कोर्स करनी है तो भी कोई समस्या नहीं है, लिख के भेज दीजिए मुझे फ्री कोर्स करनी है तो आपको वो भी मिल जाएगा, राइट। तो जो भी कोर्स आपने करनी है उसको जो है आपको लिख के भेजना होगा टेलीग्राम पर, जहां पर आपको उसकी डिटेल्स भेज दी जाएंगी। जैसे ही आप इंक्वायरी करें उससे लगभग 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है रिप्लाई मिलने में, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर जरूर मिलेगा। क्लियर हो गई बात? So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.